आज हमें बताना है एचटीएमएल का इंट्रोडक्शन। जैसे कि आप जानते हो HTML hyper text markup language, ठीक है। यह एक प्रकार का लैंग्वेज के श्रेणी में आता है जिसको बोलते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। लेकिन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सा, जो एक वेब डिजाइनिंग को बनाने का ये कार्य करता है। एचटीएमएल से मिलता जुलता कई प्रकार के और भी लैंग्वेज होते हैं कि जिसके माध्यम से एक अच्छे तरीके से हम लोग एक वेबसाइट का निर्माण कर सकते हैं, एक वेब पेज को हम लोग तैयार कर सकते हैं। उसमें से सबसे जो पहला आपका वेब पेज तैयार करने वाला लैंग्वेज आपका है, उसका नाम है एचटीएमएल। इस प्रकार बात किया जाए, एक डीएचटीएमएल भी होता है, डायनेमिक के नाम से होता है, dynamic hyper text markup language होता है, सीएसएस होता है, जावा स्क्रिप्ट की भी मदद से क्या होता है कि वेब पेज को कुछ तैयार किया जाता है, पीएचपी होता है। ऐसे कई प्रकार के हमारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आते हैं जिसके थ्रू हम लोग कोई एक वेब पेज को एक अच्छे तरीके से निर्माण कर सकते हैं, ये आपको पता ही है। और वेब पेज पर क्या-क्या कंटेंट्स होना चाहिए, क्या-क्या उस पर सामने दिखे नेट के पेज पर, वो पूरी के पूरी हमको कोडिंग करनी पड़ती है। वो कोडिंग हमको करना पड़ेगा किसी न किसी एप्लीकेशन में करना पड़ता है। अर्थात ये कह सकते हैं कि जो एचटीएमएल की हमारी कोडिंग हमारी होगी, वो कोडिंग हमको करना पड़ेगा नोटपैड में करना पड़ेगा, ठीक है, जिसको टेक्स्ट एडिटर सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन कहा जाता है। ऐसे कई प्रकार के हमारे एप्लीकेशंस आते हैं कि जिसमें हम एचटीएमएल की कोडिंग को कर सकते हैं। उसमें से सबसे पहला आपका होता है, एक होता है नोटपैड, जो कि हमारे कंप्यूटर में पहले से ऑलरेडी यहाँ पर रहते हैं। हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम लोग नोटपैड भरेंगे, N O T E notepad, सामने दिख रहा है आपके सामने, इस पे क्लिक करके भी हम ओपन कर सकते हैं। आप लोग यहाँ से भी आकर पूरी कोडिंग आकर यहाँ पे भी कर सकते हो, बेसिक, कोई दिक्कत नहीं। और इससे हम एडवांस की बात करें जरा से, वो आपका होता है नोटपैड प्लस प्लस, सबलाइम, ऐसे कई सारे हमारे हमारे एप्लीकेशंस आते हैं जिसमें एचटीएमएल के हम लोग कोडिंग को एक बेहतरीन तरीके से उसको हम लोग कर सकते हैं। चलो कोई दिक्कत नहीं, आज हमको बताना है एचटीएमएल के सबसे प्रथम कोडिंग, कोडिंग कैसे स्टार्ट करते हैं और कोडिंग करने के बाद हमें क्या करना होता है। हाँ, कोडिंग करने के पश्चात जब हम लोग कोडिंग नोटपैड में या नोटपैड प्लस प्लस में कोडिंग कर लेते हैं पूर्ण रूप से, अब उस फाइल को जब हम सेव करते हैं तो फाइल को सेव करने के बाद फाइल नेम के बाद आपको डॉट एचटीएमएल लिखना अनिवार्य होगा। यदि वो नहीं लिखेंगे तो फाइल एक सिंपल टेक्स्ट फाइल होती है, न कि उसको किसी वेब पेज पे खोल पाओगे, न कि किसी किसी वेब ब्राउजर में उसको खोल पाओगे। सबसे बड़ी बात, एचटीएमएल की फाइल बनने के पश्चात इसे खोलने के लिए किसी न किसी एप्लीकेशन का आवश्यकता पड़ती है, जिसे बोलते हैं वेब ब्राउजर, जैसे गूगल क्रोम कर लो, ठीक है, फायरफॉक्स कर लो। ऐसे कई प्रकार के हमारे कंप्यूटर में एप्लीकेशंस आते हैं। यदि आपके एप्लीकेशन होंगे तभी आप इस फाइल को ओपन चाहो तो कर सकते हो। सबसे पहले कोडिंग मैं स्टार्ट करता हूं। स्टार्ट करने से पहले आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करो, यहाँ पर यहाँ पे आकर उस एप्लीकेशन का नाम बोलो जिसमें आपको कोडिंग करनी हो। जैसे मैं दिखाऊं कि मैं मुझको कर रहा हूं, इसमें लिखा हूं नोटपैड प्लस प्लस, इस पे क्लिक करता हूं।
तो देखोगे यहाँ पर आपके सामने नोटपैड प्लस प्लस के नाम से एक एप्लीकेशन यहाँ पे खुल के वो रेडी हो गया। इसके पश्चात सबसे पहले आप क्या करोगे कि आपको कोडिंग करना है तो आपको एक नया पेज लेना पड़ेगा। इस पे क्लिक करो, हमने किया न्यू, कंट्रोल एन इसकी शॉर्टकट की होती है। जस्ट मैं जूम कर लूं ताकि सबको अच्छे तरह से दिखना चालू हो जाए। आप कंट्रोल बटन दबाए रखते हुए माउस के जो बटन होती है बीच वाला, ठीक है, स्क्रॉल जो बटन होती है, इसको हल्का से ड्रैग करो, देखो कुछ जूम हमारा यहाँ पर हो रहा है। मैं जूम इसलिए कर रहा हूं ताकि सबको प्रॉपर अच्छे से दिखना वो चालू हो जाए। <clears throat> सबसे पहले जो कोडिंग करते हैं तो कोडिंग में जो यहाँ पे कमांड यूज करते हैं उसको tag कहते हैं। क्या बोलते हैं? tag कहा जाता है। जैसे हमको बोल्ड करना है किसी भी टेक्स्ट को तो हमको बोल्ड के लिए tag इस्तेमाल करना पड़ेगा, बोल्ड tag. तिरछा करना किसी टेक्स्ट को तो इटैलिक tag इस्तेमाल करना पड़ेगा। अंडरलाइन लगाना है तो हमको अंडरलाइन tag इस्तेमाल करना पड़ेगा। ऐसे हजारों tag हमारे होते हैं एचटीएमएल में, और उन सभी कोड जो कोड होते हैं, जो tag होते हैं, tag मिलाकर एक अच्छे तरीके से हम लोग किसी वेब पेज को तैयार कर सकते हैं। तो सबसे जो पहला आपका tag होता है, नाम होता है एचटीएमएल, और प्रत्येक tag को हम कुछ इस वाले ब्रैकेट में लिखते हैं आकर, और इसमें कोडिंग करो या स्मॉल लेटर में करो कोई दिक्कत नहीं है, या कैपिटल लेटर में करो कोई इशू नहीं होने वाला है। और इसी कारण एचटीएमएल को नॉन केस सेंसिटिव लैंग्वेज के नाम से जाना भी जाता है। ठीक है, चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा एचटीएमएल में लिखूंगा आकर एचटीएमएल लिखा गया यहाँ पर, क्योंकि कोडिंग से पहले सबसे प्रथम आपको एचटीएमएल लिखना होगा। इसके पश्चात मैंने ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज किया, फिर मैं इंटर में किया कर यहाँ पर। एचटीएमएल के बाद आपको क्या लिखना होता है, आपको लिखना पड़ेगा आ, हेड कहते हैं, हमने लिखा कर यहाँ पर। ये कुछ चीजें आपको लिखना अनिवार्य होगा। हमने हेड लिखा, फिर यहाँ पे किया, फिर मैंने एंटर किया। इस प्रकार आपको लिखना पड़ेगा, टाइटल लिखना होता है। हमने लिखा T I T title हो गया, बंद किया। जब आपका वेब पेज जब बन के निर्माण होगा तो जो आपका वेब पेज जब हम खोलेंगे तो टाइटल बार पे क्या लिखे वो आप लोग आकर यहाँ पे नाम दे सकते हो। आप कुछ भी लिखो, जैसा वेबसाइट उस प्रकार नाम लिखा जाता है। मैंने लिखा कर यहाँ पर this is my first web page, this is my first web page. Office के बाद हमको टाइटल को बंद करना होता है, आपको पता ही है। मैंने यहाँ पर आया टाइटल, जो भी tag इस्तेमाल करेंगे कंटेंट्स लिखने के बाद, टेक्स्ट लिखने के बाद उसको, उसके इफेक्ट को हमको बंद करने होते हैं। चलो मैं यहाँ इसको बंद करूंगा। बंद करने के लिए आपको ये स्लैश लगाने होंगे। हमने लिखेंगे टाइटल, टी बटन दबाओगे तो जो मेरा इस समय tag हाईलाइट होगा, जो मेरा tag स्टार्ट होगा, वो आपको ये नोटपैड प्लस प्लस एक इंडिकेट करता है कि साथ आपको ये तो नहीं बंद करना है, दिख रहा है। आप इंटर बटन प्रेस करिए, ऑटोमेटिक वहां पर टाइप कर देगा, वो लिख देगा। ये आपको लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन इस तरीके का ऑप्शनल, इस तरीके का जो तरीका होगा वो आपको नोटपैड में आपको नहीं मिलने वाला होगा, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि जरा सा कार्य करने जो स्पीड होती है वो कुछ आपकी बढ़ जाती है, अंतर ही होता है। चलो मैंने इसको क्लोज किया कर यहाँ पर, फिर इसके बाद मैं इंटर में करता हूँ, और इंटर करने के बाद फिर मैं यहाँ पे आता हूँ। यहाँ पर मैं हेड लगाया क्योंकि हेड भी हमको बंद करने पड़ेंगे। टाइटल के लिए मैं हेड यूज करता हूँ, मैंने बंद किया हेड।
दबाओ, इंटर करो, ये आपका सामने सब बन के रेडी हो जाएगा ये। और देखो ये कोई जरूरी नहीं होता है कि जैसे मैं जिस क्रम में लिख रहा हूं उस क्रम में आप भी लिखोगे, ऐसा नहीं। मैं सिर्फ समझने के लिए, समझाने के लिए बता रहा हूं कि भाई कि यहां से लेकर ये आपका एरिया पूरा हमारा टाइटल करा और यहां से लेकर यहां तक एरिया हमारा हेड करा, इसलिए मैं लिख रखा हूं। इसमें चाहो तो पूरी के पूरी कोडिंग आप एक लाइन में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बस जरा से हमें समझने में जरा दिक्कतें हमारी होंगी बस, और कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसके बाद यहाँ पे आपका होगा बॉडी लिखी जाएगी, ठीक है। तो मैं लगाता हूं बॉडी लगाता हूं, और बॉडी होने के बाद इस बॉडी के अंदर आपको, आपको पूरे कंटेंट्स लिखने होते हैं, जो कंटेंट्स आपको वेब पेज पे दर्शाना हो, जो दिखना हो। चलो मैं अभी ऐसे सिंपल तरीके से मैंने लिखा कर इसको मैं बंद करता हूं। पहले एक आप लोग एक अच्छे तरीके से पेज का निर्माण पहले करो। आकर वापस मैं बॉडी को बंद किया, बी दबाओ दिखेगा, क्लोज किया, इंटर किया। इसके बाद मेरा बंद होगा एचटीएमएल, सबसे लास्ट में एचटीएमएल बंद होगा। अच्छा दबाइए, बता रहे क्या बंद करना है, एचटीएमएल, ये एरो बटन दबाओ नीचे आने के लिए, इंटर करिए, फिर इसको क्लोज करिए आकर इसको सेव करना होगा। अब इस टाइम कुछ भी पेज पर कुछ भी कंटेंट्स नहीं आने वाले हैं, क्योंकि मैंने कुछ भी लिखा नहीं यहाँ पर, क्योंकि पूरे के पूरे मैटर हमको इस एरिया में आपको यहाँ पर ही आपको पूरे देंगे ही देंगे और देना ही देना आपको, ठीक है। इसको मैं सेव करता हूँ। सेव करने के लिए यहाँ पर आ जाओ, सेव एज करो या तो सेव करो। विंडो आपका सामने खुल के आएगी। फाइल को कहाँ पर रखा जाए, मैं डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ। फाइल का नाम है क्या हो, हमने किया वेब पेज, लेकिन मैंने आपको बताया कि जब भी फाइल का नाम दीजिएगा एचटीएमएल का, तो फाइल को नेम लिखने के पश्चात आपको इसके जस्ट बगल में डॉट एचटीएमएल लिखना अनिवार्य है, यह कंपलसरी है। नहीं लिखोगे तो फाइल आपका वेब ब्राउजर पे नहीं खुलेगा, ये ध्यान दीजिएगा। एचटीएमएल ये लिखा और फाइल को मैं किया सेव, ये फाइल हमारी सुरक्षित हो गई होगी। इसके बाद जब सुरक्षित हो गई तो एक काम मैं करता हूं कि उस फाइल को मैं ओपन करके देखता हूं क्या वो मेरे नाम से बना कि नहीं बना, जो मैंने नाम दिया वेब पेज के नाम से। इसको मैं मिनिमाइज करता हूं। मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पे स्क्रीन पे है नहीं, इस समय मैं सबको छिपा रखा हूं, मैं सबको लाता हूं वापस, यहाँ पे आता हूँ, वे पे आता हूँ, यहाँ पे लिखा हूँ सो डेस्कटॉप आइकन पे आपके सामने आ गया। अब देखो यहाँ पर कहीं लिखा होगा, देखो आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है। एक मैं काम करता हूँ, उसका मैं कुछ थीम बदल दूं ताकि अच्छे से दिखे सारे फाइलें। मैं इसको क्लोज करता हूँ। इसके बाद इसको मैं डबल में क्लिक करूंगा तो जो भी मैंने कंटेंट्स लिखा, जो भी मैं बनाया, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। यहां से लेकर यहां तक आपके एरिया पर वेब पेज पर कुछ भी कंटेंट्स नहीं है। वजह क्या है, कारण यही है कि मैंने कोडिंग के दौरान इसके बीच में कुछ लिखा ही नहीं लिखा था, है ना। चलो अब मैं यहाँ पर सारे का सारे इस्तेमाल में करूंगा। मैं चाहता हूं कि ये जो आपका पेज बन के आ रहा है वेब पेज, मतलब ये वाला पेज इंटरनेट का पेज, ये कलर हमारा हो जाए ग्रीन कलर में हो जाए, रेड कलर में हो जाए, कहीं येलो कलर में हो जाए, किसी भी मतलब किसी भी रंग में हमारा हो जाए। तो किसी भी कलर में करने के लिए हमको कोडिंग के दौरान हमको लिखना पड़ता है। वो एक एट्रीब्यूट्स होता है, मतलब किसी भी tag के अंदर आने वाला अगला tag आपका एक एट्रीब्यूट्स कहलाता है, ये ध्यान है। तो हमको tag जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ एट्रीब्यूट्स वो आपके बॉडी का होगा, जो कि इसके बैकग्राउंड में कलर लगाने के लिए। आप कलर लगा लो, या चाहो तो फ़ोटो भी किसी का लगा सकते हो, किसी का चित्र भी लगा सकते हो। चलो मैं सिर्फ़ कलर लगाता हूँ फ़िलहाल अभी आकर। यहाँ पर आता हूँ, मैंने स्पेस दिया कि इस स्थान पर हर एक एट्रीब्यूट स्पेस देने के बाद लिखा जाएगा। ये आपका एक होता है बीजी कलर, आप लिखो आकर यहाँ पे बीजी कलर, बीजी यहाँ पे दिख रहा है क्या लगाना चाहते हो, बी फॉर आपके नाम से दिख रहा है, मैंने लिखा colour C O L O R, BG colour हो गया, is equal to inverted comma में आपको जो कलर देने होंगे आपको कलर यहाँ पे लिखने होंगे, ग्रीन यहाँ पे हो गया, मैंने किया बंद, ठीक है, सिर्फ़ इतना लिखा। मैं इसको सेव करता हूँ, मैंने कंट्रोल यस किया, जो भी मैंने काम किया उसमें जाकर वो अपडेट हो गया होगा। अब इसके बाद अब हमको देखना है क्या मेरा ये जो अपडेट यहाँ पे किया हूँ कोडिंग के दौरान, क्या वहाँ पे वो शो करेगा कि नहीं पेज पर, हमको भी ये भी चेक करना है। तो इस ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ आकर यहाँ पे क्लिक करो और आप देखोगे पेज पर कुछ भी इस समय कोई भी कंटेंट्स नहीं है, लेकिन उस वाले मैटर को अपडेट करने के लिए यहाँ पर वेब पेज पर आपको रिफ्रेश बटन दबाने पड़ते हैं, जो कि रिफ्रेश के लिए F5 की हमारे होते हैं, या फाइव बटन होते हैं, या तो उस पर क्लिक करिए, उस बटन को प्रेस करिए, या तो यहाँ पर रिलोड कर दीजिए, देखो आपका सामने यहाँ पर आ जाएगा, ये आ गया ना पढ़ना। इसके पश्चात अब हमें क्या करना है, आज मेन कॉन्सेप्ट क्या हमें बताना था, इसका परिचय बताना था, साथ में हमको हेडिंग में दर्शाना था कि H1, H2, H3, H4 का क्या वर्क होता है, क्या उसका कार्य होता है, ठीक है। आपको पता ही कि जो H1 होता है, H2 होता है, H3 पूरा मिला के H6 तक होता है। यह एक इफेक्ट लगाता है एक हेडिंग की तरह। सबसे बड़ी साइज़ आपका H1 का होता है, उससे बड़ी आपका, सॉरी उससे छोटा H2, उससे छोटा H3, ऐसे होते होते एक क्रम में देखेंगे सबसे लास्ट आपका H6 तक होगा। चलो मैं यूज़ करता हूं। सबसे पहले मैं एक ये चाहता हूं कि H जो वन है इसका इस्तेमाल किया जाए। मैं इंटर में करता हूं आकर यहाँ पर मैंने लिखा आकर H1 किया। अभी मैं और भी कुछ अभी लगाऊँगा, अभी मैं इसको फ़िलहाल ऐसा कर रहा हूं। मैंने क्या H1 किया, H1 इंटर किया कर, मैंने ऐसे किया कर यहाँ पर। इसके बाद आप जो भी कंटेंट्स आप लिखेंगे वो आपके वेब पेज पे शो करेगा, लेकिन उस पर इफेक्ट किसका लगा होगा, हेडिंग वन का लगा होगा। तो देखा जाए हमारा ऐसा काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मैं लिखा इसका नाम ही डाल देता हूं h1 heading, ताकि मालूम चलेगा भाई कि h1 पे h1 का ही आपका इफेक्ट लगा हुआ है, है ना। मैं लिखा कर आप h1 किया, heading H E A heading, H1 heading आपका हो गया। इसको मैं एक काम करता हूं, मैं क्लोज करता हूं हेडिंग को। मैंने ये किया, एच दबा देंगे, वन इंटर करिए, आपका बन के रेडी। अब देखा जाए क्या मैंने ये इफेक्ट लगाया, H1 आपका शो कर रहा है कि नहीं वेब पेज पर। यदि शो कर रहा है तो क्या हेडिंग के तौर पे शो कर रहा है कि नहीं शो कर रहा है, उसको भी चेक किया जाए। इसको मैं सेव करता हूँ। सेव करने के लिए यहाँ पर आ जाइए, सेव कर लो आकर, या तो कंट्रोल एस कर लो, और फिर मैं वेब पेज को मैं खोलता हूँ, मैं करूँगा रिफ्रेश। ये, ये देखो आपके सामने यहाँ पर आ गया।
आ गया ना देखो यहाँ पर हेडिंग h1 heading आपको दिख रहा है यहाँ पर ये। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि इससे कुछ मार्जिन का भी सेटअप किया जाए, मार्जिन सेट किया जाए कि ये जो आपका h1 जो हेडिंग लिखा हुआ है, इधर से लेफ्ट साइड से कुछ जगह एक इंच, दो इंच, ढाई इंच, कुछ जगह स्पेस जगह छोड़ के आपका ये आपका यहाँ पे दिखे। या तो मैं चाहता हूं ऊपर से कुछ टॉप मार्जिन सेट किया, जिसको मार्जिन कहते हैं, जो हम लोग जगह छोड़ते हैं ना उसको मार्जिन कहते हैं। जैसे कि कह सकते हो ये टॉप मार्जिन होता है, ये बॉटम की मार्जिन होती है, ये लेफ्ट की मार्जिन होती है, तो ये हमारी क्या होती है, राइट की मार्जिन हमारी होती है। तो मार्जिन की सेटिंग कहां से करना होता है, सेम हमको यहीं पर आना होता है, इस पर क्लिक करिए और इस मार्जिन की जो सेटिंग्स हमारी होती है, जो मार्जिन आपको करना होता है, वो बॉडी का ही आपका एट्रीब्यूट्स आपका होता है। जैसे कि मैंने बीजी कलर लगाया वैसे आपको मार्जिन में आपको देना ही पड़ेगा। मैं यहाँ पाता हूँ स्पेस करता हूँ, मैंने बताया हर एक एट्रीब्यूट्स के बाद एक स्पेस देना आपको अनिवार्य होगा, कंपलसरी होगा। मैं यहाँ पाता हूँ, मैंने लिखा कर यहाँ पर टॉप मार्जिन, सबसे पहले मैं टॉप मार्जिन में सेट करता हूँ, मैंने लिखा टी ओ पी टॉप हो गया, margin M A R G I N है ना, top margin is equal to देना पड़ेगा, ऊपर से कितना जगह छोड़ के आप दर्शाना चाहते हो लिखेगा इस कंटेंट्स को। मैं चाहता हूं 20, 25, 25, 50 जो भरोगे आपको दिखेगा कितना नंबर आपका वहां पे सेट हो रहा है। मैंने भर दिया पी एक्स पिक्सल मैंने किया, देखा जाए क्या ये वर्क कर रहा है कि नहीं। मैंने सेव किया, कंट्रोल बटन दबाया और फिर इसके बाद यहाँ पर मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं इसको रिफ्रेश अर्थात रीलोड में करता हूँ, तो ऊपर से इतना जगह छोड़ दिया ये। अब मैं आकर जितना संख्या मुझको भरूंगा, जितना हमको लगता है कि नहीं और बढ़ाना चाहिए, तो यहाँ पर संख्या भर गया कर यहाँ पर, फिर कंट्रोल के साथ यस बटन दबाइए जिससे ये हमारा सेव हो जाता है और फिर यहाँ पर आकर इसको रिलोड कर देंगे। आप लोग देखो आपके सामने दिख रहा है, लगता है कि नहीं हमारे लेफ्ट से भी जगह छोड़ना चाहिए, तो लेफ्ट के लिए भी क्या करो, वहां पर आ जाओ, यहाँ पर लिखना पड़ेगा लेफ्ट मार्जिन। एक काम मैं करता हूं, मैं कॉपी कर लेता हूं ताकि हमको दोबारा लिखने की आवश्यकता ना पड़े, ताकि हम लोग का जो कार्य की स्पीड कुछ बढ़ जाएगी। यहाँ पर पेस्ट में किया, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लेफ्ट, ठीक है, L E F T left हो गया, और मैं किया कंट्रोल के साथ मैं एफ एस किया, सेव किया। अब देखा जाए यहाँ पर मैंने एफ फाइव किया, देखो आपके सामने ये दिखना चालू हो गया है ना। ये देखो इसके पश्चात आपका एफ h1 का हेडिंग इफेक्ट हो गया। मैं एच टू करूंगा, एक्सिस तक मैं सारे में इस्तेमाल करता हूँ। चलो मैं यहाँ पे आता हूँ, इसके बाद मैं करूंगा इंटर में किया कर यहाँ पर, और फिर मैं इसको कॉपी करता हूँ ताकि हमको लिखना ज्यादा ना पड़े, ठीक है। चाहो तो टाइप भी कर सकते हो। मैं एच टू में किया कर यहाँ पर पेस्ट किया और एच टू में इसको करता हूँ और इस पर मैं एच टू का इफेक्ट लगाऊंगा आकर यहाँ पर। तो देखा जाए क्या एच टू और एच वन में क्या डिफरेंट है, क्या दोनों की साइज एक समान है कि कोई छोटा बड़ा है, ये सब मालूम चल जाएगा। मैं कंट्रोल यस करता हूँ, ये सेव हो गया। इसको मैं करूंगा रिलोड में करता हूँ, देखो आपके सामने इसके तुलना में कुछ हमारा छोटा दिखाई दे रहा है यहाँ पर, है ना। अब मैं काम करता हूँ, अब मैं एच थ्री में इस्तेमाल करता हूँ। करने के फिर यहाँ पर आइए, फिर सेम कोडिंग वो करनी पड़ेगी। यहाँ पर आकर मैंने कॉपी में करता हूँ, लाके मैं पेस्ट करूँ ताकि हम दोबारा लिखे ना, यहाँ पर आकर जैसा परिवर्तन कर लें। यदि आपको ये लगता है कि वेब पेज पर जो एच थ्री जो दिखे यहाँ पर वो लेफ्ट में ना दिखे, कहीं और जगह हो, मैं इसको सेव करता हूँ, कंट्रोल एस किया, सेव हमारा हो गया। यहाँ पे आता हूँ, इसको रिलोड करता हूँ, ये लो आपके सामने एच थ्री यहाँ पर आया, देखो दिख रहा है एक क्रम में, सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा, आपका ऐसा आपको छोटा होता जाएगा, एच सिक्स तक आपका आपका होता जाएगा।
लगता है कि मुझको ये आपका या तो ये आते हैं, इसमें से कोई भी हमको लगता है कि ये आपका लिखा हुआ टेक्स्ट यहाँ पे तो नहीं होना चाहिए, ये वहाँ सेंटर में होना चाहिए या तो आपका राइट में होना चाहिए। तो आपको कुछ एट्रीब्यूट्स भी आपको देने पड़ेंगे जिससे इसको अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं कि ये पेज के किस हिस्से पे किस स्थान पे हो, क्या लेफ्ट में हो कि राइट में कि सेंटर में हो। चलो मैं वापस यहाँ पर आता हूँ, तो आपको क्या लिखने होंगे, हमको राइट में करना होगा तो अलाइन लिखना पड़ेगा। अलाइन जो होता है इसके भी पार्ट, इसके एट्रीब्यूट्स हमारे होते हैं हेडिंग के। मैं स्पेस देता हूं, मैं लिखा अलाइन, ए एल, ठीक है, अलाइन किया, इज इक्वल टू मैं करता हूं, मुझको सेंटर में करना या तो राइट में करना, मुझको सेंटर मान लो करना, मैं करूंगा सेंटर, मैंने एंटर किया, सेंटर में हो गया। मैंने इसको क्लोज किया कर यहाँ पर, और फिर मैंने सेव किया, कंट्रोल बटन दबाया, यहाँ पे इस पे आया, मैं किया रिलोड, देखो ये सेंटर में आपके यहाँ पर आ जाएगा, है ना। इस प्रकार मैं एच फोर वाले को भी इस्तेमाल कर सकता हूँ, जस्ट सेम प्रोसेस सेम तरीके, कॉपी मैं करता हूँ, लाके मैं पेस्ट करता हूँ। इससे आप लोग कोडिंग को अच्छे तरीके से समझ सकते हो। आप लोग कोडिंग एक एक करते रहना और एक एक करके सेव करके उसको रन कराते रहना, जिससे आपको सारी गलतियां कहाँ पे है, किस लाइन में आपको उससे पता चलता रहता है, ठीक है ना। ये देखो आपका सामने आ गया। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद क्या करना आपको है, और उसके बाद अब हमको इस्तेमाल करना है H five and H six करने हमको होंगे। फिर यहाँ पर वापस आइए अगेन, यहाँ पर मैं इसको मैं कॉपी करता हूँ जिससे हमको दोबारा लिखना हमको ना पड़े। मैंने कॉपी किया, वापस लाके इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं यहाँ पे करूंगा राइट में करता हूँ, यहाँ पे इसको मैं कुछ चेंजिंग में कर दूंगा। मैं इसको डिलीट किया कर यहाँ पर, और यहाँ पर आने के साथ मैं लिखा राइट, इंटर में करता हूँ। इसका नाम बदलाव कर दीजिए यहाँ पर आकर, ठीक है। मैं फाइव किया कर यहाँ पर, क्योंकि फाइव पर इफेक्ट लगाया जा रहा है, फाइव पे इफेक्ट होना चाहिए। ये तो हम लोग तो एच फोर होना चाहिए था ना जी, चलो। और इसके बाद मैं एच सिक्स भी इस्तेमाल कर लूँ ऐसे ही आकर, मैं इंटर में किया कर यहाँ पर मैंने किया एच सिक्स। इस प्रकार मैं हेडिंग का आज एग्जाम्पल हमको बताना था, तो मैंने आपको हेडिंग के पूरे एग्जाम्पल आपको बताया। इसको सही तरीके से करिए, आंसर आपका एक्यूरेट सही आपका आएगा ही आएगा। मैं राइट लगाता हूं आकर यहाँ पर, मैं डिलीट किया, राइट में किया आकर, और यहाँ पर मैं फाइव के स्थान पर मैं सिक्स में किया, इस स्थान पर यहाँ पर मैंने भी किया सिक्स किया कर, वापस मैं सेव करता हूँ, कंट्रोल यस किया कर यहाँ पर, और इसके बाद इसको मैं पेज को मैं खोलूंगा। जैसे कि आप देख सकते हो सारे हेडिंग आपको आप दिखना चालू हो जाएगा। सबसे पहला H one, H two, H three, H four, H five and H six, है ना, जैसा आप देख सकते हो।